Hello friends, welcome to the channel Solution. आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Soxhlet apparatus के Parts और उसके फंक्शन के बारे में, साथ ही किस तरीके से Soxhlet apparatus से extraction किया जाता है। तो इस वीडियो के सबसे पहले पार्ट में हम आपको बताएंगे Soxhlet apparatus के डिफरेंट Parts और हर एक पार्ट के फंक्शन के बारे में। ये जो है हीटिंग मेंटल है और ये राउंड बॉटम flask है। हीटिंग मेंटल हम यूज़ करते हैं राउंड बॉटम flask में जो सॉल्वेंट प्रेजेंट होता है उसको हीट करने के लिए extraction के टाइम पे। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं ये Soxhlet apparatus का मेन पार्ट है जिसको हम Soxhlet extraction chamber बोलते हैं, जहाँ पे एक्चुअल extraction होता है प्लांट मटेरियल का। और इस चैम्बर के लोअर एंड में जो जॉइंट होता है वहाँ पे हम राउंड बॉटम flask को अटैच करते हैं और extraction के टाइम पे जब राउंड बॉटम flask में जो सॉल्वेंट होता है वो हीट होता है, बॉयल होता है और जो है vapour में कन्वर्ट होता है। और ये जो vapour है ओपनिंग के थ्रू, इस चैम्बर में जो ओपनिंग होता है उसके थ्रू जो है ऊपर जाता है vapour ट्यूब की मदद से। ये जो आप ट्यूब देख रहे हैं इसको साइड ट्यूब भी बोलते हैं या vapour ट्यूब भी कहा जाता है। और ये जो vapour है vapour ट्यूब के थ्रू ऊपर जाता है चैम्बर की तरफ और ये फर्दर जो है condenser की तरफ मूव करता है। और जब ये vapour साइड ट्यूब से होते हुए condenser की तरफ पहुंचता है तो condenser जो है, जैसे कि नाम है, vapour को कंडेंस करता है लिक्विड में और ये जो लिक्विड है ड्रॉप बाय ड्रॉप फिर वापस से चैम्बर में फिल होते जाता है, जहाँ पे हम पाउडर ड्रग मटेरियल को पैक करते हैं extraction के लिए। ये जो आप देख रहे हैं ये syphon tube है। इस syphon tube से जो extraction चैम्बर है, extraction चैम्बर से सॉल्वेंट, सॉल्वेंट जिसमें कि एक्सट्रैक्टेड केमिकल है उस ड्रग मटेरियल का, वो Solvent extraction चैम्बर से वापस से राउंड बॉटम flask में जाता है। इस पार्ट को हम condenser कहते हैं। इसमें दो पार्ट होता है, आप देख सकते हैं आउटर ट्यूब और आउटर ट्यूब के अंदर इनर ट्यूब होता है। इनर ट्यूब में सॉल्वेंट का vapour होता है और आउटर ट्यूब में रनिंग वाटर के लिए होता है, जो कि इनर ट्यूब में जो vapour होता है उसको कंडेंस करता है। और ये जो जॉइंट है जहाँ से condenser को अटैच किया जाता है extraction चैम्बर में, ये जो है कोल्ड वाटर इनलेट होता है और ये हॉट वाटर आउटलेट पॉइंट होता है। यहाँ से सॉल्वेंट को ऐड किया जाता है और इस तरीके से condenser को अटैच करते हैं Soxhlet extraction चैम्बर में थ्रू द जॉइंट। और इस इनलेट और आउटलेट पॉइंट में हम रबर पाइप अटैच करते हैं जहाँ से कोल्ड वाटर अंदर जाता है और हॉट वाटर बाहर आता है। और इस ट्यूब से हम सॉल्वेंट को ऐड करते हैं फनल की मदद से। तो ये हो गया complete part of Soxhlet apparatus और किस तरीके से उसको सिस्टमेटिक वे में असेंबल किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट हम आपको बताएंगे किस तरीके से फिल्टर पेपर से थिम्बल बनाया जाता है। इसके लिए हम फिल्टर पेपर लेंगे, फिल्टर पेपर को प्रॉपर साइज़ में कट करेंगे जो Soxhlet जो चैम्बर होता है उसके साइज़ के अकॉर्डिंग। इसके बाद हम इस फिल्टर पेपर को रोल करेंगे और इसके वन एंड जो ओपनिंग है उसको स्टेपल करेंगे ताकि हम एक पाउच जैसा प्रिपेयर करें। और इसी को हम थिम्बल कहते हैं। थिम्बल मीन्स जिसमें हम अपने पाउडर ड्रग मटेरियल को पैक करते हैं। हमने यहाँ पे ऑलरेडी जो है फिल्टर पेपर से एक थिम्बल प्रिपेयर किया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और प्लांट मटेरियल जिसका हमको extraction करना है उसको पाउडर करके इस थिम्बल के अंदर पैक कर दिया जाता है। पाउडर ड्रग को थिम्बल के अंदर क्यों भरा जाता है ड्यूरिंग extraction? क्योंकि जो सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट जिसमें कि जो प्लांट कॉन्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट होते हैं ड्यूरिंग extraction, वो सिर्फ जो है थिम्बल से बाहर आता है और जो पाउडर ड्रग मटेरियल है वो जो है थिम्बल के अंदर ही रह जाता है। जिससे क्या होगा, जिससे जो syphon tube है वो चोक नहीं होगा, मीन्स ब्लॉक नहीं होगा। मीन्स अगर हम थिम्बल यूज़ नहीं करते हैं तो जो ड्रग के पार्टिकल्स हैं वो जो नैरो जो syphon tube होता है उसमें जो है जाने के चांसेस होते हैं, जिससे वो syphon tube चोक हो सकता है और syphon tube चोक होने की वजह से हमारा extraction process डिस्टर्ब हो सकता है। मार्केट में कई तरीके के रेडीमेड थिम्बल अवेलेबल होते हैं, डिफरेंट साइज़ के, जो कि सेल्यूलोज के बने हुए होते हैं या तो borosilicate ग्लास फाइबर्स के बने हुए होते हैं। और इस थिम्बल को हम मसलिन क्लॉथ से भी बना सकते हैं, कॉटन थ्रेड से स्टिच करके। इसके बाद हम पाउडर ड्रग मटेरियल जिसको हमने स्पेसिफाइड अमाउंट में उसको वे कर लिया हुआ है, जो कि प्रोसीजर में दिया गया है, उसके अकॉर्डिंग हम वे करते हैं और उस पाउडर ड्रग मटेरियल को हम इस थिम्बल में ट्रांसफ़र करते हैं स्पैचुला की मदद से। यहाँ पे ध्यान रखिए, हम जब crude drug को पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो उसको कोर्सली पाउडर किया जाता है। अगर हम बहुत ही फाइन अगर उसको पाउडर करते हैं और अगर थिम्बल में ट्रांसफ़र करते हैं तो ड्यूरिंग extraction, extraction के टाइम पे वो जो फाइन पाउडर है वो हार्ड केक में कन्वर्ट हो जाएगा, जिससे क्या होगा, जिससे सॉल्वेंट जो है वो प्रॉपर तरीके से फ्लो नहीं होगा, परकुलेट नहीं होगा और extraction process जो है डिस्टर्ब हो जाएगा। इसके बाद इस थिम्बल जिसमें हमने पाउडर ड्रग मटेरियल को पैक किया हुआ था, इसको हम Soxhlet apparatus के extraction चैम्बर में डालेंगे। बहुत ही केयरफुली इसको हम ट्रांसफ़र करेंगे और इसके बाद थिम्बल के टॉप में जो एक्स्ट्रा लेंथ है फिल्टर पेपर का उसको फोल्ड कर लेंगे ताकि जो प्लांट मटेरियल है वो अच्छे से कम्प्लीटली कवर हो जाए और पैक हो जाए। अब इसके बाद हम सेकेंड पार्ट में हम आपको बताएंगे Soxhlet apparatus से किस तरीके से extraction किया जाता है। तो सबसे पहले हम round bottom flask को हीटिंग मेंटल में रख देंगे और उसके बाद कुछ ग्लास बीड्स हम लेंगे और उसको round bottom flask में ट्रांसफ़र कर देंगे ताकि बम्पिंग ना हो। और ग्लास बीड्स को round bottom flask में ट्रांसफ़र करने के बाद जो soxhlet चैम्बर का जो लोअर जॉइंट है उसको अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। हम यहाँ पे पेट्रोलियम जेली यूज़ किए हैं ग्रीसिंग के लिए, आप कोई अदर लुब्रिकेंट भी यूज़ कर सकते हैं ग्रीसिंग के लिए। और इसके बाद इस चैम्बर को हम round bottom flask में इस तरीके से फिट कर लेंगे। और आरबीएफ के ऊपर चैम्बर को अच्छे से होल्ड करने के लिए हम स्टैंड और क्लैम्प की मदद से उसको अच्छे से फिट करेंगे और स्क्रू को अच्छे से रोटेट करेंगे ताकि जो चैम्बर का जो अपर जॉइंट है वो टाइटली प्रॉपर तरीके से फिट हो जाए। इसके बाद हम condenser लेंगे और condenser का जो लोअर जॉइंट है उसको हम पेट्रोलियम जेली की मदद से उसको ग्रीस करेंगे। मीन्स बहुत ही स्मॉल अमाउंट पेट्रोलियम जेली लेंगे और उसको अच्छे से ग्रीसिंग करेंगे। हम यहाँ पे ग्रीसिंग क्यों कर रहे हैं? ग्रीसिंग से जो जॉइंट्स होते हैं, मीन Soxhlet apparatus में जहाँ जहाँ भी जॉइंट्स होते हैं वो अच्छे से सील हो जाता है ताकि अंदर का जो vapour है वो बाहर लीक ना हो। और दूसरा, ग्रीसिंग से जो Soxhlet apparatus के जो डिफरेंट जॉइंट्स होते हैं वो आपस में एक दूसरे से चिपकते नहीं हैं, स्टिक नहीं होते हैं। और इसके बाद हम condenser को Soxhlet extraction चैम्बर में इस तरीके से अच्छे से फिट कर लेंगे। और इसके बाद जो condenser का जो लोअर पॉइंट है, इनलेट पॉइंट है, वहाँ पे रबर पाइप को अटैच करेंगे इस तरीके से रोटेटिंग वे में, जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं। और ये जो इनलेट होता है ये कोल्ड वाटर के लिए है और इस रबर ट्यूब का जो दूसरा साइड है उसको वाटर सप्लाई से अटैच कर लेंगे। अब हम दूसरा रबर ट्यूब लेंगे और इस रबर ट्यूब को हम सेकेंड एंड, मतलब कि जो condenser का जो टॉप है जहाँ पे आउटलेट पॉइंट है, वहाँ पे इस रबर ट्यूब को अटैच करेंगे जो कि हॉट वाटर आउटलेट है। और दोनों रबर ट्यूब को अटैच करने के बाद जो आउटलेट पॉइंट है वहाँ से वाटर जो है बाहर निकल रहा है condenser से। अब ये जो Soxhlet assembly है ये कम्प्लीटली सेट हो चुका है extraction के लिए और ये जो Soxhlet assembly है वो हमने स्टैंड और क्लैम्प की मदद से इसको अच्छे से होल्ड करके रखा है। अब हम स्पेसिफिक सॉल्वेंट लेंगे मेजरिंग सिलेंडर में और उसको एक बीकर में ट्रांसफ़र करेंगे। हम यहाँ पे सॉल्वेंट सिलेक्ट करते हैं according to the nature of the phytoconstituent, मतलब कि जो प्लांट के कॉन्स्टिट्यूएंट को हमको एक्सट्रैक्ट आउट करना है उसके नेचर के अकॉर्डिंग हम सॉल्वेंट को सिलेक्ट करते हैं। और इसके बाद इस सॉल्वेंट को हम Soxhlet चैम्बर में ट्रांसफ़र करेंगे। जो condenser के टॉप में जो ट्यूब दिया हुआ है उस ट्यूब में हम फनल अटैच करेंगे और फनल से के थ्रू हम इस सॉल्वेंट को Soxhlet चैम्बर जिसमें कि ड्रग मटेरियल हमने रखा हुआ है उसमें हम ट्रांसफ़र करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से जो सॉल्वेंट है वो नीचे फ्लो हो रहा है चैम्बर में, जिसमें हमने ड्रग मटेरियल थिम्बर में पैक करके रखा हुआ था। हम सफिशिएंट क्वान्टिटी ऑफ सॉल्वेंट को ऐड करेंगे चैम्बर में ताकि जो वो चैम्बर है वो कम्प्लीटली फिल हो जाए syphon tube के लेवल तक। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो चैम्बर है syphon tube के लेवल तक फिल होने के बाद ये जो सॉल्वेंट है syphon tube से वापस से round bottom flask में चले गया ताकि सफिशिएंट क्वांटिटी में आरबीएफ में मीन्स round bottom flask में वो सॉल्वेंट ऐड हो जाए। इसके बाद हम वाटर सप्लाई को ऑन करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से ये जो वाटर का इनलेट है वो उससे ग्रेजुअली जो है वाटर का जो लेवल है वो ऊपर जा रहा है to the top of the condenser और condenser कम्प्लीटली यहाँ पे फिल हो गया है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं वाटर जो है आउटलेट से बाहर आ रहा है condenser के आउटलेट पाइप के थ्रू और हमने यहाँ पे आउटलेट पाइप को बेसिन में रखा हुआ है। तो extraction के टाइम पे हम कंटिन्यूस जो है वाटर का सप्लाई करते हैं। उसके बाद इसके बाद हम हीटिंग मेंटल को ऑन करेंगे और टेम्परेचर को हम सॉल्वेंट के बॉइलिंग पॉइंट में सेट करेंगे। धीरे धीरे जो सॉल्वेंट का टेम्परेचर इंक्रीज़ होते जाएगा और जब टेम्परेचर जो है सॉल्वेंट के बॉइलिंग पॉइंट में पहुंचेगा तो सॉल्वेंट बॉयल होना स्टार्ट हो जाता है और सॉल्वेंट का जो vapour है वो vapour ट्यूब से राइज होगा, मीन्स vapour ट्यूब के थ्रू जो है वो ऊपर जाएगा सॉल्वेंट का vapour और condenser की तरफ, और vapour ट्यूब का जो आउटलेट है वहाँ से बाहर आएगा और फर्दर जो है condenser की तरफ मूव करेगा और जो condenser का ओपनिंग है वहाँ से वो ऊपर जाएगा और जैसे ही condenser में ये vapour पहुँचता है तो इस पॉइंट पे क्या होगा, इस।
सॉल्वेंट का vapour है वो कूल होगा, ठंडा होगा और वापस से लिक्विड में कंडेंस हो जाएगा। और ये जो लिक्विड है फिर ड्रॉप बाय ड्रॉप जो है थिम्बल में जाएगा, जिसमें हमने ड्रग मटेरियल पैक किया हुआ था extraction चैम्बर में। और ये जो सॉल्वेंट है, ये सॉल्वेंट क्या होगा, ये सॉल्वेंट उस ड्रग मटेरियल के अंदर पेनिट्रेट होगा, मीन्स अंदर जाएगा सेल के अंदर और उसके अंदर जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है उसको डिजॉल्व करेगा और उसको एक्सट्रैक्ट आउट करेगा। और ये जो सॉल्वेंट है जिसमें उस ड्रग मटीरियल को जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट जो डिजॉल्व हो रहा है उससे वो सॉल्वेंट धीरे धीरे फिल होते जाएगा चैम्बर के अंदर और साथ ही साथ जो syphon tube है आप यहाँ पे देख सकते हैं वो भी फिल होते जा रहा है सॉल्वेंट से, जिसमें कि उस पर्टिकुलर ड्रग मटेरियल का केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट है। और ये जो लिक्विड एक्सट्रैक्ट का जो लेवल है वो syphon tube के टॉप तक या कह सकते हैं रिटर्न पॉइंट तक पहुंचता है, तो ये जो सॉल्वेंट है कम्प्लीटली जो है extraction चैम्बर से वापस से राउंड बॉटम flask में चले जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इस तरीके से एक साइकिल कंप्लीट होता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं लेफ्ट साइड में हमने एक और असेंबली सेट किया हुआ है जिसमें हमने टर्मरिक पाउडर लिया है। टर्मरिक को हमने कोसली पाउडर करके थिम्बल में ट्रांसफ़र किया हुआ है और extraction के लिए हमने यहाँ पे ethanol as a solvent use किए हैं। हम एक समय में एक से ज़्यादा असेंबली सेट कर सकते हैं। किस तरीके से कर सकते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो एक असेंबली है, एक असेंबली का जो आउटलेट पाइप है जहाँ से वाटर जो है बाहर निकल रहा है, उस आउटलेट पाइप को हम दूसरे असेंबली के इनलेट पॉइंट में अटैच कर रहे हैं और इस तरीके से हम यहाँ पे असेंबली को सेट किए हैं। आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं किस तरीके से जो कलरिंग मैटर है, मीन्स जो केमिकल्स जो कि टर्मरिक में प्रेजेंट है वो इथेनॉल में डिजॉल्व होकर एक्सट्रैक्ट आउट हो रहा है टर्मरिक से। और जब ये चैम्बर जो है सफिशिएंटली जो है फिल होता रहता है सॉल्वेंट से, जिसमें कि केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट डिजॉल्व है, और syphon tube के टॉप तक अगर वो पहुंचता है तो वो सारी जो लिक्विड एक्सट्रैक्ट हैं वो सभी जो है कम्प्लीटली आरबीएफ में वापस से रिटर्न हो जाता है और चैम्बर जो है कम्प्लीटली खाली हो गया, जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इस तरीके से साइकिल जो है अगेन एंड अगेन जो है रिपीट होता है और प्लांट मटेरियल के अंदर जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है वो सॉल्वेंट में डिजॉल्व होते जाते हैं और राउंड बॉटम flask में कलेक्ट होते हैं। और राउंड बॉटम flask का जो सॉल्वेंट है वो अगेन जो है vapour में कन्वर्ट होता है और साइड ट्यूब से होते हुए condenser में जाता है, जहाँ पे वो कंडेंस होता है और लिक्विड में कन्वर्ट होता है और drop by drop Soxhlet chamber में अगेन वो फ्लो होता है जिसमें हमने ड्रग रखा है। और ये जो साइकिल है मीन्स राउंड बॉटम flask से सॉल्वेंट का इवेपोरेशन और condenser में इस vapour का कंडेंसेशन और ये जो कंडेंस लिक्विड है उस ड्रग मटेरियल में जो प्रेजेंट केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होता है उसको एक्सट्रैक्ट आउट करता है और ये जो फिर एक्सट्रैक्टेड लिक्विड है अगेन जो है syphon tube से राउंड बॉटम flask में आता है। और इस साइकिल को हम कंटिन्यू करते हैं जब तक extraction जो है कंप्लीट नहीं हो जाता और फाइनल एक्सट्रैक्ट को हम राउंड बॉटम flask में कलेक्ट करते हैं और इसी कारण से इस extraction मेथड को हम hot continuous extraction method भी बोलते हैं।
इस extraction मेथड का क्या एडवांटेज है? इसमें जो हम सॉल्वेंट यूज़ करते हैं वो सॉल्वेंट बहुत ही स्मॉल अमाउंट में हमको रिक्वायर होता है, क्योंकि ये जो सॉल्वेंट है ये रिसाइकल होके अगेन एंड अगेन यूज़ होता है ड्यूरिंग extraction. लेकिन इस extraction मेथड का डिसएडवांटेज ये है कि जो थर्मोलेबाइल प्लांट कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, मीन्स ऐसे प्लांट केमिकल्स जो कि टेम्परेचर सेंसिटिव होते हैं, तो ऐसे ड्रग के लिए हम इस extraction मेथड को यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि इस extraction मेथड में हम कंटिन्यूस हीटिंग करते हैं। और अगर कोई स्पेसिफिक ड्रग के लिए अगर स्पेसिफाइड नंबर ऑफ साइकिल दिया गया है कि इस ड्रग के extraction के लिए इतना नंबर ऑफ साइकिल तक उसको रन करना है, या कोई स्पेसिफाइड टाइम दिया गया है कि टू आवर्स या थ्री आवर्स के लिए extraction करना है, और या तो जो सॉल्वेंट है extraction के बाद जब syphon tube में आता है तो वो जब तक कलरलेस नहीं हो जाता तब तक हम extraction करते हैं और उसके बाद extraction process को स्टॉप कर दिया जाता है। और राउंड बॉटम flask को हम soxhlet assembly से रिमूव कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं उस प्लांट मटेरियल के कंप्लीट extraction के बाद जो राउंड बॉटम flask में लिक्विड एक्सट्रैक्ट को। Thank you very much for watching this video.